नमस्कार दोस्तों आज हम बात करेंगे किसी भी कनेक्टेट वाइफाई का पासवर्ट कैसे पता करते हैं ठीक है इसके लिए आपका फोन जिस भी वाइफाई से कनेक्टेट है आपको वहाँ पे कुछ देश टैप करके होल्ड करना है तो हमारा यहाँ पे इस वाइफाई से कनेक्टेट है तो मैं यहाँ पे इसे कुछ देट टैप करके होल्ड करता हूँ और आप सिदा यहाँ पे पहुंच जाएंगे उसके बाद आपको इस वाले portion पे tap करके hold करना है किसी किसी के phone में यहाँ पे setting का option आ रहा होगा तो आप वहाँ पे setting पे click कर सकते हैं जिसके phone में यहाँ पे setting का option नहीं आ रहा है तो आप यहाँ पे tap करके hold किजेगी इस वाले portion ठीक है तो मैं यहाँ पर टैप करके hold करता हूँ तो उसके बाद आपको यहाँ पर एक QR code appear होगा तो आप इस QR code का screenshot ले लिजेगा तो मैं यहाँ पर इस QR code का screenshot यहाँ से ले रेता हूँ देन आपको अपने mobile पर Google Chrome को open कर लेना है तो यहाँ पर हमारा Google Chrome है मैं यहाँ पर इसे open कर लेता हूँ ठीक है उसके बाद आप वहाँ पर Google.com खोल लिजेगा उसके बाद आप search वाले option में लिखेंगे jing.org या jing.org ठीक है यहाँ पर jing.org यहाँ पर option आ रहा है तो आप simply यहाँ पर jing.org लिखके search किजेगा वहाँ पर आपका पहला option जो भी आएगा आप उस पर क्लिक कर दीजेगा तो यहाँ पर हमारा jing.org यहाँ पर आ रहा है तो मैं यहाँ पर इसे टैप करता हूँ बाद हमारा यहाँ पर यहाँ वेफसाइड उपन हुआ है यहाँ पर हमारा एक चूज फाइल का option आ रहा है तो आप चूज फाइल पर क्लिक करके जो आपने screenshot लिया है तो उसे लेके upload कर दीजेगा तो मैं यहाँ पर चूज फाइल पर क्लिक करता हूँ फाइल में जाता हूँ तो अभी मैंने screenshot यह वादा लिया है इसके मैं टैप करता हूँ और यह screenshot यहाँ पर upload हो गया है ठीक है upload होने के बाद आप स्वास यहाँ पर side में आएंगे यहाँ पर आपको नीचे submit का एक option दिखेगा आप यहाँ पर इसे submit कर दीजिए मैं यहाँ पर इसे submit कर देता हूँ ठीक submit करने के बाद आपको इस परकार का result यहाँ पर सो होगा आपका mobile जिस device से connected है उस device का name आपको यहाँ पर सो होगा मेरा mobile यहाँ पर one plus north ce2 से connected है device का name यहाँ पर सो हो गया और नीचे उसका password यहाँ पर सो हो रहा है one two three four five six seven eight यह उस wifi का password है तो similarly आप इसी परकार से किसी भी connected वाइफाई का password पता कर सकते हैं तो आसा करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आया होगा आप इस वीडियो को लाइक कीजिए, सेर कीजिए, सब्स्राइब कीजिए, धन्यवाद